हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम M A history M H I zero six का यूनिट सेवन पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, किस तरह के टॉपिक्स हैं इन यूनिट के अंदर में, और क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। इससे पहले की जो वीडियोस मैंने डाली थी उसके अंदर मैंने एक से लेकर छः तक का यूनिट करवा चुका हूँ, ठीक है। तो एक बार उसको भी देख लीजिए, जिससे आपको पीछे के लेसन्स के भी बारे में आइडिया मिल सके। साथ में आपके लिए दोस्तों एक सजेशन रहेगा कि आप अगर M A history first year या फिर सेकेंड ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, तो हमारे The e nub channel के ऊपर में हर सभी सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट के अंदर में एक वीडियो है last five year question paper का, जिसके अंदर में पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को करवाया गया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। उस वीडियो से आपका जो syllabus है एम ए का ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कवर हो जाएगा पर सब्जेक्ट का, ठीक है। तो एक बार उस वीडियो को जरूर देखें जिस सब्जेक्ट का भी आपका एग्जाम है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। यूनिट सेवन की बात करें तो यूनिट सेवन का नाम है आधुनिक समाज। अब देखो धीरे धीरे क्या हुआ, समाज में परिवर्तन हुआ। हम इस पूरे बुक में यही पढ़ रहे हैं ना कि किस तरह से परिवर्तन होता है, किस तरह से चेंजेस हो रहे थे युगों के दौरान, मतलब अलग अलग टाइम पीरियड पे कैसे कैसे परिवर्तन हुआ। अब हम आ चुके हैं आधुनिक समाज के अंदर में। इससे पहले हम बात कर रहे थे ग्रामीण समाज का कि किस तरह ग्रामीण समाज था, मध्यकालीन समाज था। अब आधुनिक समाज, मॉडर्न जो सोसाइटी है, उसके अंदर में किस तरह से परिवर्तन हुआ। तो भारत की सामाजिक संरचना हमारा जो चौबीसवां चैप्टर है उसमें बात कर रहे हैं भारत की सामाजिक संरचना और इसके विषय में जो अलग अलग धारणाएं, जो आइडियोलॉजीज थी वो किस प्रकार की थी। किसकी आइडियोलॉजी की बात कर रहे हैं तो भारत में रहने वाले जो अलग अलग व्यक्ति थे उनकी आइडियोलॉजी, जैसे राष्ट्रवादी, जिन जो राष्ट्रवादी विचारधारा को मानते थे उनकी आइडियोलॉजी कैसी थी, और जो समाज सुधारक थे, जो समाज के अंदर में रिफॉर्म्स ला रहे थे, उनकी आइडियोलॉजी इस संरचना को लेकर किस प्रकार की थी, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चंस बनते हैं। नॉर्मली कहूँ तो इस चैप्टर में से कुछ खास क्वेश्चन बन के नहीं आते हैं, पर थोड़ा सा आपको पढ़ना चाहिए, जिसमें आपको आइडियोलॉजीज के बारे में पता चल जाएगा कि राष्ट्रवादी जो विचारक थे उन्होंने ये बोला इस सामाजिक संरचना को लेकर, और समाज सुधारकों ने ये टिप्पणी करी इस सामाजिक संरचना को लेकर। तो थोड़ा सा आपको आइडिया मिल जाएगा, ऐसे कोई टॉपिक इसके अंदर में खास रहता नहीं है, ठीक है। इसमें एक क्वेश्चन यही बनता है कि भारतीय समाज के बारे में राष्ट्रवादियों की धारणा क्या था, ठीक है। अब देखो राष्ट्रवादी सब नॉर्मली क्या सोचते थे कि उनके देश को इंपॉर्टेंस दी जाए, उनके जो कल्चर है उनको इंपॉर्टेंस दी जाए, मतलब उनके अंदर ना देश की भावना प्रथम होती है, ठीक है। सर्वप्रथम देश की भावना के लिए वो सोचते हैं, सिंपल सी बात है। समाज सुधारक भी कुछ इसी तरह थे, समाज के अंदर में जो कुरीतियां हैं उसको दूर करने की कोशिश कर रहे थे, तो उनके आधार पर आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना पड़ेगा, ठीक है। अगले चैप्टर की बात करूं, चैप्टर नंबर पच्चीस, अगर इसके हम बात करते हैं तो इसके अंदर में इसका नाम है नए ऐतिहासिक संदर्भ में जातियों का अध्ययन। अब देखो हम यहाँ पे ना जाति जो नए नए कास्ट सिस्टम था उसको अध्ययन करेंगे कि किस तरह था, ऐतिहासिक संदर्भ में नए तरीके से। पीछे तो हमने पढ़ लिया कि किस तरह से मतभेद रहा, किस तरह से दूरियां बनी जातियों को लेकर, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करें कि किस तरह से इनका अध्ययन करना है, क्या चीज़ें हैं इंपॉर्टेंस। तो यहाँ पे जातियों के अध्ययन जब हम करते हैं तो यहाँ पे हम देखेंगे उपनिवेश के संदर्भ में, ठीक है। उपनिवेश के संदर्भ में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि देखो ये पूरा जो टाइम पीरियड है आधुनिक समाज का, इस समय पे हम अंग्रेजों के गुलाम थे, उपनिवेशिक काल चल रहा था। तो उपनिवेश ने किस प्रकार से जातियों को दिखाया। कई बार तो उपनिवेश ये बताता है, जो मतलब ब्रिटेन है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो ये दिखाता है कि जो जाति संदर्भ है वो हमने दिया, ठीक है, हमारे कॉन्सेप्ट से आया। तो किस तरह से उसका उद्भव हुआ, किस तरह से जाति का आविष्कार हुआ, जाति का जो पूरा आविष्कार रहा किस तरह से रहा उपनिवेशिक काल में, इसके बारे में यहाँ पे जिक्र करना है, यहाँ पे इसको रिफॉर्म बताना है पूरा तरीके से अच्छे से। और यही एक क्वेश्चन इसके अंदर में एक टॉपिक रहता है इंपॉर्टेंट, जो अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो आप इसे भी कर सकते हो। अगला जो चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर छब्बीस, जिसके अंदर में बात करते हैं ग्रामीण शहरी गतिशीलता, किस तरह से ग्रामीण और शहर का गतिशीलता किस तरह से आगे बढ़ते थे, समरूप क्या था, ठीक है, और समुद्र का प्रवास। इसके अंदर में कुछ खास टॉपिक नहीं है, बट इसके अंदर में ये पूछा जाता है कि इस प्रवास मतलब क्या, इमिग्रेशन होना, एक जगह से दूसरी जगह, जो हम कहते हैं ना पलायन कर जाते हैं, इमिग्रेशन होता है, ठीक है। तो किस तरह से शहर के गांव से शहर में, शहर से गांव में इमिग्रेशन हुआ, ठीक है। और समुद्री प्रवास का मतलब क्या, देखोगे आप कि ब्रिटेन से अलग अलग जगह से हमारे यहाँ पे लोग आने शुरू हुए, व्यापार के लिए हमारे भारत से दूसरी जगह जाना शुरू हुआ, ठीक है। तो समुद्री प्रवास क्या था, ठीक है, इमिग्रेशन ऑफ समुद्र किस तरह से रहा, तो उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे ये टॉपिक भी आपका कवर हो जाएगा। यहाँ पे यही एक टॉपिक रहता है इस वाले चैप्टर के अंदर में छब्बीस में, जो थोड़ा सही था, आप उसको पढ़ सकते हो। यहाँ पे ये वाला चैप्टर भी कवर हो जाएगा। चैप्टर नंबर सत्ताईस की बात करूँ तो इसका नाम है शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में सामाजिक संरचना, ठीक है। शहर और ग्राम के अंदर में किस तरह से सामाजिक संरचना थी, इसके बारे में आता है, पूरा टॉपिक आता है। इसके अंदर में टोटल तीन टॉपिक बनते हैं। पहला जो टॉपिक रहता है यहाँ पर आता है कि मध्य वर्ग का उदय किस प्रकार से हुआ, मिडिल क्लास, जिसको हमने बहुत बार आपने सुना होगा, मध्य वर्ग अपने घर के अंदर में कि हम we are in middle class family, we are middle class family, इस तरह से बहुत बार हजारों बार सुना होगा। तो मध्य वर्ग का उदय किस प्रकार से हुआ, तो मध्य वर्ग का उदय के लिए मेनली माना जाता है कि जो व्यावसायिक वर्ग था उसके कारण से उदय देखा जाता है। किस तरह से, देखो व्यावसायिक वर्ग जो बिजनेस करने वाला जो हैगा, पर उसी के बीच में बिजनेस करने वाले के बीच में ही सर्विस वर्ग भी आता है, जिसके अंदर में देखा जाता है कि डॉक्टर, टीचर, ठीक है, वकील, ये सारे आते हैं। तो ये धीरे धीरे करके ना जो इनका लोअर तबका था ना वो मिडिल क्लास के तौर पे बनता चला गया, ठीक है, यही मिडिल क्लास बनता है, ठीक है, समझ में आता है। तो मध्यम वर्ग पहला टॉपिक रहता है कि मध्यम वर्ग क्या था, टिप्पणी लिखने के लिए जाता है। दूसरा टॉपिक देखोगे इसके अंदर में तो उपनिवेश ने ग्रामीण क्षेत्रों की वर्ग संरचना किस प्रकार से करी, जो ग्रामीण क्षेत्र थे उसका वर्ग संरचना किस प्रकार से हुआ, ये दूसरा टॉपिक रहता है इसके अंदर में वर्ग संरचना का, ठीक है।
तो इस तरह से आप इस वाले टॉपिक को भी देख सकते हो। तीसरा जो टॉपिक रहता है औद्योगिक श्रमिक वर्ग, ठीक है। जैसे आप देखो आधुनिक समाज का टाइम पीरियड चल रहा है तो नई नई फैक्ट्रियां लग रही है, नए नए उद्योग बन रहे हैं, तो उस समय पे जो श्रम था, जो श्रमिक थे वो किस प्रकार से थे, आधुनिक औद्योगिक श्रमिक किस प्रकार के थे, उनके किस तरह से चीज़ें चलती थी, वो यहाँ पे एक क्वेश्चन के तौर पर आता है। टिप्पणी लिखने के लिए अक्सर एग्जाम में आता है कि टिप्पणी लिखिए। अगर आप टिप्पणी वाले क्वेश्चन के लिए इंटरेस्टेड है तो आप इनको थोड़ा सा पढ़ के जाइएगा, जिससे अगर आता है कभी तो आप उसको कर सकते हो। मेनली अगर मैं बात करूँ इस पूरे यूनिट के अंदर में, तो पूरे यूनिट के अंदर में कुछ खास क्वेश्चन नहीं है, बट एक क्वेश्चन जो था आपका चैप्टर नंबर पच्चीस के अंदर में, जो उपजाति का किस तरह से उपनिवेशवाद ने आविष्कार किया, उसके बारे में यहाँ पे एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है जिसको आप पढ़ सकते हो और देख सकते हो, ठीक है। तो यूनिट सेवन इतना ही था। तो फ्रेंड्स आप सबसे रिक्वेस्ट ये रहेगा कि अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें एक बार वीडियो जरूर शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चों तक पहुंचेगा। तो एमए की नॉर्मली एक रफली कॉन्सेप्ट आपके सामने क्लियर करूँ, आपको फ्री में चीज़ें मिल रही हैं यूट्यूब पे मेरे थ्रू, फ्री में ये चीज़ें मिल रही हैं। बहुत कम चैनल है जो एमए के पढ़ाते हैं। अगर आप ऑफलाइन जाकर किसी इंस्टीट्यूट में पता करोगे कि एमए की फ़ी क्या है तो आप शायद अफोर्ड भी ना कर पाओ, जो डेली फ़ी लगती है जिस चार्जेस पे लिया जाता है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे उनको बुरा लग रहा होगा कि अफोर्ड नहीं कर सकते, we have money, आपके पास पैसे हैं, बट जब फ्री में चीज़ें मिल रही हैं तो उसकी वैल्यू की जानी चाहिए। चलिए ठीक है, यहीं तक वीडियो आज का हमारा रहता है। अगले वीडियो के लिए तैयार रहिए, आपको जल्दी में अगला वीडियो जो यूनिट एट है लास्ट वीडियो, उसको भी मैं डाल दूंगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. जो भी आपका रिस्पॉन्स हो कमेंट करके बताइए, हम उसके हिसाब से इंप्रूव करेंगे। Bye bye, take care, all the best.